Hello guys, welcome to my channel AFCI। दोस्तों मैं अर्जुन। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपके कुछ क्वेश्चन के आंसर देने वाला हूं। कमेंट बॉक्स में मुझे कई सारे कमेंट आए हैं जिसमें अलग अलग टाइप के क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो मैं यही कहूँगा कि आप लोग प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखें ताकि आप लोगों को आपके सवालों के जवाब मिल पाएँ। और अगर आपको किसी टाइप का सवाल है तो आप उसे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहला सवाल यहाँ पर यह है अधिकतर लोगों में कि इस साल कट ऑफ कितना जा सकता है, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोग स्क्रीन पर अगर गौर से देखें तो मैंने पिछले साल की कट ऑफ यहाँ पर दी हुई है सी बी टी वन की। आप अच्छे से एक बार देख लें, मैंने ऊपर जो कट ऑफ दी हुई है आपको वो है N T P C C B T one 2016 की कट ऑफ। अब इस कट ऑफ में अगर आप देखें तो सब जोन की कट ऑफ अलग अलग दी हुई है कि कौन से जोन में जनरल की कट ऑफ कितनी गई है, ओबीसी की कट ऑफ कितनी गई है, एस सी एस टी की कट ऑफ कितनी गई है। तो इस बार मैं आप लोगों को बता दूं कि इस साल जो एनटीपीसी का सीबीटी वन एग्जाम होगा उसकी मेरिट और जो 2016 में एनटीपीसी का सीबीटी वन एग्जाम हुआ था उसकी मेरिट, इसमें ज़्यादा फ़र्क होने वाला नहीं है। जिस जोन की मेरिट जैसी गई थी वैसी ही जानी है, बस थोड़ा सा ही फ़र्क होगा, ज़्यादा से ज़्यादा एक या दो नंबर का। तो मैं तो यही कहूँगा कि आप चाहें तो आप इसी मेरिट में से उन बोर्ड को चूज़ कर लें जिन बोर्ड में मेरिट कम गई है। जैसे अभी तक कई लोगों के मन में ये टेंशन बनी हुई है कि हमें कौन सा जोन बनना चाहिए, कौन सा जोन हमारे लिए सेफ है। तो मैं कहूँगा कि इस जो ये सामने स्क्रीन पर आपकी कट ऑफ आ रही है पिछले साल की, इसमें आप देख लीजिए कि कौन से जोन की कट ऑफ कम गई थी और आप चाहें तो उन जोन से आप फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन ये था कि जो स्टेशन मास्टर होता है, स्टेशन मास्टर की सैलरी स्टार्टिंग में कितनी बनती है, यानी जब स्टेशन मास्टर की ज्वाइनिंग होती है तो उसकी सैलरी कितनी बनती है। तो सबसे पहले मैं बता दूं स्टेशन मास्टर का जो ग्रेड पे है वो है बयालीस सौ और जो ग्रेड बयालीस सौ ग्रेड पे के हिसाब से जो स्टेशन मास्टर का इनिशियल पे है, यानी उसका जो प्रारंभिक वेतन है वो मिनिमम है पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये, ठीक है। तो जो एसएम का इनिशियल पे है वो होगा पैंतीस चार सौ और इसमें जब टीए डीए एचआरए वगैरह मिलाया जाता है तो टोटल अलाउंस मिला के स्टार्टिंग में जो सैलरी बनती है वो लगभग बयालीस हज़ार बनती है और बयालीस हज़ार से थोड़ी ज़्यादा ही बनती है। तो स्टेशन मास्टर की सैलरी अगर स्टार्टिंग में कहें तो लगभग ये मान सकते हैं हम कि चालीस से बयालीस हज़ार बनती है। अब इसके बाद बात की जाए, इसके बाद बात करते हैं मेडिकल से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन की। तो इसमें पहला क्वेश्चन ये था कि अगर किसी को एलर्जी है तो क्या वो अनफिट है। तो मैं आपको बता दूं, जब आप रेलवे की तरफ से कभी भी मेडिकल देंगे तो आपको मेडिकल के लिए एक प्रोफार्मा दिया जाएगा। उस प्रोफार्मा में कई सारे ऑप्शन होते हैं। आपकी जो फिजिकल डिसअवेलेबिलिटी है उनके लिए एक प्रोफार्मा बनाया जाता है जिसमें आपको टिक करना होता है। तो उसमें एक पॉइंट ये भी होता है कि क्या आपको किसी प्रकार की एलर्जी है, तो उस पर अगर आप टिक करते हैं तो एक तरह से आप अनफिट माने जाते हैं। तो मैं ये कहूँगा कि जब भी आप रेलवे की तरफ से मेडिकल देने जाएं तो उससे पहले आप अपने एलर्जी से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम अगर आपको है तो आप डॉक्टर से सलाह लेके जाएं।
इसके अलावा बात करते हैं knee knock. Knee knock यानी आप सामने स्क्रीन पर इसकी पिक्चर देख रहे होंगे, यानी जिन लोगों के घुटने आपस में मिलते हैं खड़े होते टाइम, ठीक है, तो जिन लोगों को knee knock की प्रॉब्लम है वो लोग रेलवे में अनफिट माने जाएंगे और रेलवे में मेडिकल से बाहर कर दिए जाएंगे। इसके अलावा अगला क्वेश्चन था कि पाइल्स यानी बवासीर चेक होता है रेलवे में या नहीं। तो इसका देखिए मुझे क्लियर एकदम नहीं पता है, जहाँ तक मुझे मालूम है पाइल्स चेक नहीं किए जाते हैं। आप लोग रेलवे का मेडिकल देने जा रहे हैं, कोई डिफेंस का मेडिकल देने नहीं जा रहे हैं कि वो इतना हाई फाई होगा, ठीक है। मैंने पिछली वीडियो में जो टेस्ट बताए थे रेलवे में सिर्फ वही टेस्ट होते हैं, तो पाइल्स का टेस्ट नहीं होता है। इसके अलावा कान की जांच, इसके बारे में मैं पहले ही बता चुका हूं कि कान की जांच हर जोन में कंफर्म नहीं है, सिर्फ कुछ ही जोन में होती है, ठीक है। इसके अलावा अगर बात की जाए कि कई लोगों ने कहा है कि अगर मतलब बॉडी पार्ट पे अगर टैटू बना हुआ है तो उससे कोई फ़र्क पड़ता है। देखिए टैटू से रेलवे में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ये डिफेंस में अगर आप मेडिकल दें तो टैटू के होने की आप प्रॉब्लम होती है यहाँ पे, तो रेलवे में टैटू के होने ना होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। इसके बाद बात की जाए कि Colour Vision यानी कलर ब्लाइंडनेस, तो देखिए कलर ब्लाइंडनेस अगर किसी कैंडिडेट को है तो वह ए मेडिकल कैटेगरी और बी मेडिकल कैटेगरी में पार्टिसिपेट नहीं कर सकता है, वह सिर्फ सी कैटेगरी की पोस्ट को भर सकता है। तो मैं ये कहूँगा जिन लोगों को भी कलर ब्लाइंडनेस की प्रॉब्लम है, जितने भी कैंडिडेट हैं जिन्हें कलर ब्लाइंडनेस की प्रॉब्लम है, वो सब सी टू मेडिकल कैटेगरी में जितनी पोस्ट आती हैं सिर्फ उन्हें भरें, ठीक है। इसके अलावा अगला क्वेश्चन ये था कि दांतों का चेकअप होता है कि नहीं, टीथ टेस्ट होता है कि नहीं। तो मैं आपको बता दूं दांतों का चेकअप ग्रुप डी में नहीं होता है, इसकी कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है, ये सिर्फ डिफेंस में होती है ये चेकअप। इसके अलावा बात की जाए LASIK सर्जरी यानी जो आंखों का लेज़र ऑपरेशन होता है, तो देखिए अगर आपने कभी भी लेज़र ऑपरेशन कराया है या LASIK सर्जरी कराई है आपने तो मेडिकल में आप पकड़े जाएंगे, ठीक है। तो मैं ये कहूँगा जो लोग आ, किसी प्रकार की eye surgery या लेज़र सर्जरी जिसे हम बोलते हैं करा चुके हैं तो वो लोग मेडिकल में अनफिट माने जाएंगे। इसके बाद ये मेडिकल के जितने भी क्वेश्चन हैं उनको कुल मिला के मैं यही कहूँगा कि देखिए आप रेलवे का मेडिकल देने जा रहे हैं, ये कोई डिफेंस आर्मी बीएसएफ का मेडिकल नहीं है कि इसमें आपको बहुत ज़्यादा आपका मतलब मेडिकल टेस्ट हाई लेवल का होगा। यहाँ पर मेडिकल का जो लेवल है वो कम ही है। अगर आप मेडिकल का ग्रेड देखें तो सिर्फ ए टू तक ही है, ए वन मेडिकल नहीं होना है यहाँ पे कि सब कुछ चेक होगा। और जिन लोगों को हाइट वेट की प्रॉब्लम है, कई लोगों ने कहा है कि उनकी हाइट ज़्यादा है या वेट ज़्यादा है या वेट कम है, तो हाइट और वेट से रेलवे में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। यहाँ पे कोई बड़ी डील नहीं है कि आपकी हाइट ज़्यादा है या कम है, ठीक है। तो जितने भी ये मेडिकल से रिलेटेड मैंने पॉइंट बताए इन सबको ध्यान में रखना है आपको। अगला क्वेश्चन मुझसे ये पूछा गया था कि पेपर की जो लैंग्वेज है वो कैसी आएगी। तो मैं आपको बता देता हूँ, आप जब पेपर देने जाएंगे और जब आप कंप्यूटर पर लॉगिन करेंगे तो वहाँ ऑप्शन आता है कि आपको जो एग्जाम है वो किस भाषा में देना है, ठीक है। तो मान लीजिए अगर आपने हिंदी भाषा सेलेक्ट की है तो आपके सौ क्वेश्चन हिंदी में आएंगे। अब अगर बाई चांस मान लीजिए कि सौ क्वेश्चनों में अगर आपको किसी क्वेश्चन को इंग्लिश में पढ़ना है, ठीक है, तो आपको स्क्रीन के ऊपर कोने में लैंग्वेज का एक ऑप्शन आएगा, आप वहां पर जाके लैंग्वेज को चेंज करके उस क्वेश्चन को इंग्लिश या जो भी लैंग्वेज में आपको देखना है उसे आप देख सकते हैं। तो इसके लिए आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए कि कोई एक ही लैंग्वेज में पेपर देना पड़ेगा, आप किसी भी लैंग्वेज को बीच बीच में चूज़ कर सकते हैं। इसके बाद कई लोगों ने ये भी पूछा है कि जो साइको होता है रेलवे का वो कैसा होता है, उस पर एक वीडियो बनाए। कुछ लोगों ने टाइपिंग के बारे में भी पूछा है कि टाइपिंग क्या होती है, कैसी होती है, इसके बारे में वीडियो बनाए। तो मैं आप लोगों को पहले बता देता हूँ कि जो एप्टीट्यूड टेस्ट है, साइको और टाइपिंग, इनके बारे में एक आध मिनट में समझाना मुश्किल है। तो मैं यही कहूँगा कि साइको के ऊपर मैं एक पूरी वीडियो बनाने वाला हूँ, टाइपिंग के ऊपर भी एक पूरी वीडियो बनाऊँगा, तो उसमें आप लोग बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। तो प्लीज़ थोड़ा सा वेट कर लीजिए, साइको के ऊपर जो वीडियो है उस पर काम चल रहा है और जल्दी अपलोड कर दूंगा। इसके बाद बात करें तो अभी भी कई कैंडिडेट्स सस्पेंस में है कि कौन सी बुक पढ़ी है। तो मैं आपको बता देता हूं कि जो बुक्स वगैरह हैं उनकी सारी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, आप वहां से चाहें तो जाके परचेज कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैं एक चीज़ और बता दूं आपको, देखिए वहाँ पे कई सारी ऐसी बुक्स हैं जो कॉमन सी बुक्स होती हैं जो आप लोग हमेशा पढ़ते रहते हैं, उनका नाम डिस्क्रिप्शन में नहीं है। तो उनके नाम मैंने डिस्क्रिप्शन में इसलिए नहीं दिए हैं क्योंकि वो बुक्स कॉमन सी हैं और वो हर कॉम्पिटिशन की तैयारी करने वाला कैंडिडेट जो है वो पढ़ता है। यहाँ पर जो मैंने बुक दी हुई है, जिन बुक की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है, वो बुक्स ऐसी हैं जो मुझे लगता है कि इस बार आप लोगों के लिए काम की हैं और नए पैटर्न पर बनी हुई हैं। तो मैं कहूँगा कि कम से कम प्रैक्टिस सेट बुक सब लोग खरीदें और प्रैक्टिस सेट बुक को लगाएं ताकि आप लोगों की तैयारी अच्छी हो जाए। अब यहाँ पर कई लोग मेरी वीडियो पर कमेंट कर रहे हैं कि भाई तूने 2012 में एग्जाम दिया था, ये 2019 है, उस टाइम में उस टाइम में बहुत फ़र्क है, उस टाइम पेपर हलवा था। तो यार देखो, पहली चीज़ कि 2012 में एनटीपीसी का एग्जाम नहीं हुआ था जिसमें मैं स्टेशन मास्टर बना, वो एग्जाम 2015 में वैकेंसी निकली थी और 2016 और 17 में मैंने उसका प्री और मेंस दिया है। तो 2016 और 17 में और 2019 में कुछ ज़्यादा फर्क नहीं है। और जो मेरा एग्जाम कराया था वो भी टीसीएस ने कराया था, अब जो एग्जाम कराएगा वो भी टीसीएस कराएगा। RRB NTPC की ही वैकेंसी पहले थी, अभी भी RRB NTPC की है, तब भी नॉन टेक्निकल था, अब भी नॉन टेक्निकल है। मैं फिर आपसे कहूंगा कि आप लोग ये एएलपी और टेक्नीशियन और ग्रुप डी का राग मत अलापें। जितने लोग भी मुझे कमेंट कर रहे हैं कि उस टाइम हलवा था, ये है वो है, यार आप खुद अपना तो मोटिवेशन डाउन कर ही रहे हैं और साथ में उन लोगों का भी कर रहे हैं जो लोग तैयारी में अभी नए हैं और जो लोग तैयारी कर रहे हैं। देखिए नॉन टेक्निकल पेपर को जो टेक्निकल पेपर है उससे कंपेयर मत करें। एएलपी और ग्रुप डी टेक्निकल वैकेंसी थी, उनका पेपर टफ आया है, मैं बिल्कुल कहूँगा कि टफ आया है पेपर इनका, लेकिन जो एनटीपीसी का पेपर है उसका लेवल कम ही होगा। बस ये है कि ग्रेजुएट लेवल से एग्जाम है तो थोड़ा सा हाई तो होगा ही लेवल, क्योंकि एएलपी और जो टेक्नीशियन है ये आपकी आईटीआई और ट्वेल्थ के थ्रू है, और उसके अलावा जो ग्रुप डी थी वो हाई स्कूल के इक्विवेलेंट थी। तो प्लीज़ आप लोग ये बात मत करें कि उस टाइम पे पेपर देना आसान था, इस टाइम पे टफ है। पेपर हर टाइम के हिसाब से टफ ही होता है। 2012 में जब एग्जाम हुआ था तो ओबीसी की मेरिट 80 से ऊपर गई थी, इस बार तो 80 से ऊपर गई नहीं है मेरिट। और कॉमन सी चीज़ है यार, जब भी पेपर होता है तो लड़के तो सिलेक्ट होते ही हैं। तो जो लड़के सिलेक्ट होते हैं उनसे एक बार जाके पूछिए, वो आपको बताएंगे कि पेपर का लेवल कैसा था। और जहाँ तक रही ये बात कि अगर आप मेरे लिए ये कमेंट कर रहे हैं कि अब पेपर दे के दिखाओ अब पता चलेगा, तो यार देखो मैं इतनी पचड़ में पढ़ना नहीं चाहता हूँ, क्योंकि एक बार आप रेलवे डिपार्टमेंट में आ जाइए, आपको पता चल जाएगा कि नौकरी करते हुए दूसरा पेपर देना कितना आसान होता है और कितना मुश्किल होता है, इसके लिए कितनी फॉर्मेलिटी करनी पड़ती है। ठीक है, तो मैं दूसरा एग्जाम देना नहीं चाहता हूँ। और हाँ, एनटीपीसी में सिर्फ बयालीस सौ ग्रेड पे की है, अगर इससे भी ज़्यादा ग्रेड पे की वैकेंसी अगर कभी एनटीपीसी में निकली तो मैं फॉर्म ज़रूर भरूंगा। तो आप बेहतर ये होगा, मैं उन लोगों से ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा जो लोग वीडियो पर उल्टे सीधे कमेंट कर रहे हैं कि मेरी छोड़ो अपनी ही देखो आप लोग, ठीक है। अब कुछ लोग ये भी कह रहे हैं वीडियो में देख के, जैसे मैंने उसमें बोला था कि एक डेढ़ घंटे ही पढ़ता था, तो यार एक डेढ़ घंटे मैं तब पढ़ता था जब 2012 का मैंने ग्रुप डी दिया था। अच्छे से सुन लेना इस बार इस वीडियो में कि डेढ़ घंटे मैं तब पढ़ता था जब मैंने 2012 में RAILWAY GROUP-D का एग्ज़ाम दिया था, और, और उस टाइम पे मैं और उस टाइम में भी मैं प्रैक्टिस सेट लगाता था। तो कुल मिला के आप खुद समझ सकते हैं कि लगभग मैं तीन से चार घंटे ही तो पढ़ता हूँ टोटल, क्योंकि मैंने अपना जो सेट लगाने का तरीका है मैं आपको बता चुका हूँ चार ऑप्शन के बारे में पढ़ने के लिए, तो मुझे तब भी तीन चार घंटे ही लगते थे। अब जब मैंने 2015 में एनटीपीसी का भरा था, उस टाइम पे मैं अपनी जॉब छोड़ चुका था, तो थोड़ा सा प्रेशर ये भी था कि अगर एनटीपीसी में जॉब नहीं मिली तो मेरा क्या होगा, मैं एक जॉब छोड़ चुका हूँ। तो उस टाइम पे मैं लगभग चार घंटे कम से कम पढ़ता ही था। प्रैक्टिस सेट लगाते लगाते मुझे दो ढाई घंटे हो जाते थे, इसके अलावा अलग से पढ़ते हुए भी मुझे डेढ़ से दो घंटे वैसे हो जाते थे। तो टोटल चार से पाँच घंटे के बीच में मैं आराम से पढ़ लेता था अपना। तो मैं फिर कहूँगा ये डेढ़ दो घंटे फालतू में आप कमेंट में मत कीजिए यार, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। आप लोगों को अपनी तैयारी अच्छी करनी है, आप सभी को सिलेक्शन लेना है। अगर आप ये छोटी छोटी बातों को ऐसे दिमाग से लगाएंगे और फालतू की कमेंटबाजी करोगे, कोई मतलब नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ और भी कहूँगा कि कई लोग ऐसे हैं जो लोग ये कह रहे हैं कि भाई पहले डेढ़ घंटे तुमने पढ़ लिया था तो लग गई, अब आठ आठ घंटे भी पढ़ लो, दस दस घंटे भी पढ़ लो तो भी कुछ नहीं है। तो मैं आपको बता दूं, अगर आप आठ आठ घंटे और दस दस घंटे पढ़ रहे हैं तो ऐसा कोई एग्जाम नहीं है जो आप क्वालिफाई ना कर सकें, ठीक है। मैं तो सीधा यही कहूँगा उन लोगों को जिन लोगों ने कमेंट में ये फालतू की बातें की हैं कि दस दस घंटे बारह बारह घंटे, अगर आप दस दस घंटे और बारह बारह घंटे पढ़ रहे हैं तो आपका सिलेक्शन कोई कहीं नहीं रोक सकता है। देखिए यहाँ पर मैं साफ बात बोलूँगा, या तो आप दूसरों को बेवकूफ़ बना रहे हैं या आप खुद बेवकूफ़ बन रहे हैं, क्योंकि दस दस घंटे आठ आठ घंटे यार जो पढ़ेगा कॉमन सी बात है वो आराम से जॉब ले सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है यहाँ पर, ठीक है।
अब इसके बाद यहाँ पर कुछ लोगों ने मुझसे भी क्वेश्चन किया है, मैं अपने बारे में बता देता हूँ। दोस्तों मेरा पूरा नाम है अर्जुन झा और मैं ललितपुर यूपी का निवासी हूँ, ठीक है। और आ, मेरी जो ये जॉब है स्टेशन मास्टर, ये मुझे मेरे घर से 30 किलोमीटर की दूरी पर स्टेशन है धौर्रा, मुझे धौर्रा स्टेशन पर मेरी पोस्टिंग है। अब यहाँ पर कई लोगों ने ये भी पूछा है कि तुम्हारी सैलरी कितनी है, तो मैं बता दूँ मेरी सैलरी जो अभी बन रही है वो लगभग forty four K to forty five K के करीब बन रही है, यानी लगभग चवालीस से पैंतालीस हज़ार के बीच में बन रही है। तो सैलरी ठीक ठाक है, स्टार्टिंग में इतनी ही मिलती है। अभी मुझे भी ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, लगभग मुझे ट्रेनिंग पर जब मैं गया था तो मैं मई के महीने में ट्रेनिंग पर गया था, तो तीन महीने मैंने ट्रेनिंग की है, अगस्त में मैं ट्रेनिंग से लौटा, इसके बाद मेरी पोस्टिंग हुई है। तो लगभग पिछले छः महीने से मैं जॉब कर रहा हूँ। तो सैलरी अभी तो इतनी ही बन रही है, आगे बढ़ेगी। तो दोस्तों इस वीडियो में सिर्फ इतने क्वेश्चन ही। इसके अलावा अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं उनका जवाब ज़रूर दूंगा। अब एक बार जाते जाते मैं फिर कहूँगा अपने उन भाइयों से कि जो लोग वीडियो पे फालतू के कमेंट कर रहे हैं, देखो यार मुझ पे कमेंट करके आपको कुछ नहीं मिलने वाला है। ऐसा है नहीं कि मेरी, अगर आप उल्टे सीधे कमेंट करेंगे तो मैं अपनी जॉब छोड़ दूंगा, मैं यूट्यूब चैनल बंद कर दूंगा। देखिए मैं यूट्यूब चैनल तब से चला रहा हूँ जब मैं जॉब नहीं करता था। मेरा चैनल 2014 में बना था, ठीक है, और मेरी जो पोस्टिंग हुई है वो हुई है 2018 में, ठीक है। तो मुझे कोई खास फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। अब मैं अपने उन सभी सब्सक्राइबर जो लोग मेहनत से इस बार RRB NTPC की तैयारी कर रहे हैं, मैं उन सबको बेस्ट ऑफ लक बोलना चाहूँ। अगर आप मेहनत कर रहे हैं तो यकीन मानिए आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता है। तो जितने भी लोग इस साल RRB NTPC की तैयारी कर रहे हैं, जमकर तैयारी कीजिए। और किसी भी अगर प्रकार की प्रॉब्लम है तो आप प्लीज़ मुझसे संपर्क कीजिए। ईमेल जो मेरी ईमेल आईडी है वो डिस्क्रिप्शन में डली हुई है, आप वहाँ पर मुझसे क्वेश्चन कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और सब्सक्राइब बटन के बगल में बेल आइकन बना हुआ है, उसे प्रेस जरूर करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले।